श्री महागणेश की इच्छा संसार को नियंत्रित करने के लिए वरांगी ने अपने पती को वचन तो दे दिया परन्तु क्या ये संभव होगा इसका ज्यान तो केवल परम देव श्री महागणेश की इच्छा पर ही निर्भर करता है श्री महागणेश की इच्छा अनुसार अब वो समय समीप आता जा रहा है जब माता शक्ती को अपना वचन निभाना है माता शक्ती ने महराज हिमालय और महरानी मैना को वचन दिया था कि वे नारी अवतार धारन कर उनकी पुत्री के रूप में जन्म लेंगी इसी कारे को पूर्ण करने के लिए श्री महागणेश प्रकट होती है हे माता शक्ती परवत्राज हिमालय तिथा महरानी मैना को दिये आपके वचन को पूर्ण करने का समय आ गया है हे माता आप अपनी अफ्तारी दिव प्राण जोती मारानी मैना को प्रदान करें आपका नारी अफ्तार संसार के कल्यान का कारण बनेगा वुर्णारी अपना करें करेंप प्राण देग्याईं आपका तुम्हेंस प्राण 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 करेंप-बनेगं परमदेवश्री महागणेश, आपकी इच्छा पूर्ण करने के लिए मैं विधी के विधाना अनुसार, महारानी मैना तथा पर्वत राज हिमाले की पुत्री के रूप में नारी जन्म लेने का संकल व्यक्त करती हूँ इसी में संसार का कल्यान है माता शक्ती परमदेव, आप भी मेरे पूर्व जन्म में दिये हुए वचन के अनुसार, मेरे पुत्र के रूप में प्रकट हूँ